Alright, hey guys, what's up everybody, आप सब कैसे हैं? होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और आप सबका वेलकम है मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है Saarvendra और मैं photoshop और picsart में ट्यूटोरियल्स क्रिएट करता हूँ, फ़ोटोज़ क्रिएट करता हूँ। आप मेरे Instagram पेज को विज़िट कर सकते हैं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैं बहुत सारे ऑसम क्रिएशंस रखता हूँ। और आप सबके लिए एक Telegram ग्रुप और मीडिया फायर लिंक की हर चीज़ की अवेलेबल रहती है, पी एन जीज़ जो भी होती है डिस्क्रिप्शन में होती है, आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पे जाके Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे 4000 से भी ज़्यादा बंदे हैं पहले से जो ज्वाइंड है उस ग्रुप में, तो आप भी ज्वाइन हो सकते हैं और आप भी पी एन जीज़ वहाँ से ले सकते हैं डाउनलोड, और फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई इस चीज़ का चार्ज नहीं है। और मैं वीडियो स्टार्ट करने से सबसे पहले एक चीज़ बताऊँगा और कि जब भी मैं आप कोई नई वीडियोस डालूँगा तो मैं अपने प्रोफाइल में जाके टैग्ड में और जिसने जिन्होंने भी मुझे टैग कर रखा होगा अपनी प्रोफाइल में, तो मैं उनकी फ़ोटोज़ जाके रिव्यू करूँगा, मतलब 10-15 सेकंड लगाऊँगा फ़ोटोज़ में देखूँगा और जो भी टॉप 10 फ़ोटोज़ होंगी उसे ज़रूर वॉच करूँगा। सो, अभी की जो टॉप 10 फ़ोटोज़ हैं वो चेक कर लेते हैं। आ, ये मेरी प्रोफाइल है, आप जैसे देख सकते हैं, और बहुत ही अच्छे से मैंने यहाँ मेंटेन कर रखी है, तो आप भी मेंटेन कर सकते हैं अपनी प्रोफाइल। यहाँ मेरी फ़ोटोज़ देख सकते हैं आप और यहाँ विज़िट करें, आपको बहुत अच्छे अच्छे आर्ट मिलेंगे। और यहाँ पे मैं जाता हूँ टैग्ड में और जो पहली 10 फ़ोटोज़ आएंगी उनको मैं रिव्यू आउट करूँगा। सो, पहली फ़ोटोज़ है यहाँ पे मून जी की, भाई ने बहुत अच्छा कर रखा है और लाइक रिम लाइट आप थोड़ा और अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो। सो, यहाँ like and supported like comment आपको मैं कर दूंगा हर चीज़ में, लाइक अच्छा जो भी लगेगा, ठीक है। और यहाँ पे है फैजुद्दीन का ब्रोकन कॉन्सेप्ट, थोड़ा और अच्छा बनाया ब्रो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो। सो, यहाँ पे नेक्स्ट फ़ोटो है मिस्टर आयुष बाबू, भाई आपने बहुत अच्छी क्रिएट कर रखी है, जस्ट थोड़ा रियलिज्म अचीव करें और गुड। सो, यहाँ नेक्स्ट फ़ोटो की तरफ बढ़ते हैं। शाहज़ादा ब्रो, आपने टोन्स यूज़ कर रखे हैं, सही है। सो, टोन्स में थोड़ा और इम्प्रूव करें, लाइक लव सही रहेगा इसमें। और H R S creation bro, आपने कंसेप्ट कॉपी कर रखा है, सो कुछ नहीं होगा इसका।
भाई ने भी अच्छा कर रखा है और थोड़ा ब्लर्ड है आपकी इमेज योगेश 19315 और रोशनदीप ब्रो पीएनजी से थोड़ा ऊपर आओ और कुछ और ट्राई करो अगर आप देख रहे हो ये वीडियो तो। और यहाँ एम के क्रिएटर ब्रो और realism so I G one seven सही है बैकग्राउंड रिप्लेसमेंट आपकी। सो, यहाँ पे मैंने टॉप टेन फ़ोटोज़ जो भी होती हैं वो मैंने विज़िट कर ली हैं और चेकआउट कर ली हैं। सो, हर बार मैं हर वीडियोस में ज़रूर चेकआउट करूँगा। आप भी मुझे जब भी टैग करेंगे और वीडियोस जब भी मैं डालूँगा तो अपने टैग प्रोफाइल ज़रूर चेक करूँगा और वहाँ पे भी आपके रिव्यू दे सकता हूँ। सो start करते हैं हम अपने पी सी फाइव कॉम्पिटिशन की तरफ। सो पी सी फाइव यार इस बार बहुत ज़्यादा मतलब लोगों की ईमेल्स आई हैं और मेरी दोनों ईमेल पे भर गया है। सो, अब इनबॉक्स में भी मैंने बहुत छाटा और मतलब आज के दिन ये रिलीज़ होनी थी वीडियो यूट्यूब पे डलनी थी लेकिन डली नहीं, कल डालूँगा मैं। सो, कल का रीज़न इसलिए है कि यार थोड़ा नेट का भी इशू है और बनाई नहीं थी मैंने वीडियो क्योंकि घर में भी थोड़ी प्रॉब्लम चल रही थी। So hope you don't mind और स्टार्ट करते हैं पी सी फाइव। सबसे पहले जो भी हमारे यहाँ पे कंटेस्टेंट्स हैं वो हैं इस बार पच्चीस। सो जल्दी से मैं आ जाता हूँ पी सी फाइव की तरफ और यहाँ टाइम चार मिनट का पहले से ही हो गया है। सो सबसे पहली पोस्ट है mr_andy ब्रो को शायद मैं Instagram पे भी फॉलो कर रहा हूँ, सो आप भी कर सकते हैं, बहुत अच्छे आर्ट क्रिएटर हैं। और भाई ने यहाँ कंसेप्ट क्रिएट कर रखा है लोकेशन का और लोकेशन में ग्लो क्रिएट कर रखा है bro. Glow like up to the mark नहीं है, मतलब जो आपने यहाँ पे डाल रखा है पीछे जो मेरे को दिख रहा है वो लाइक ब्लंट ग्लो है, उसे थोड़ा और अच्छे से एनहेंस करें। लाइक वाइट ब्रश से अगर आप पेंट करोगे तो वाइट ब्रश बहुत इफेक्टिव आता है और लाइक ग्लो को और एनहेंस करेंगे। सो टिप पॉइंट है। और जो आपने वॉच में ग्लो डाल रखा है वो बहुत अच्छा है, ठीक है। और ब्लेंडिंग थोड़ी शूज़ में मेरे को थोड़ी सी अजीब लग रही है, थोड़ी वहाँ पे ग्रास आप ड्रॉ कर सकते हैं, लाइक डिटेलिंग पे आप वर्क करें, आप बहुत अच्छा आर्ट क्रिएट करते हैं। सो नेक्स्ट फ़ोटो है adnanvisuals. ब्रो ने लाइक बैकग्राउंड बहुत अच्छे से रिप्लेसमेंट कर रखी है, लाइक कटिंग भी अच्छे से है आपकी और हेयर कटिंग भी अच्छी है। लाइक थोड़ा और कुछ ऐड करें, बिल्कुल फ्लैट स्काई मत रखें आप, लाइक वेदर या कुछ भी ऐड कर सकते हैं जिससे थोड़ा और अट्रैक्टिव लगे आपकी इमेज। सो नेक्स्ट इमेज की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ Akash Verma और भाई ने यहाँ कंसेप्ट कर रखा है लाइक फ्लावर वाला, लाइक कहीं मैंने शायद देखा हो या ना देखा हो, लेकिन आपका कंसेप्ट अच्छा लग रहा है। अगर किसी ने देखा हो तो प्लीज़ कमेंट डाउन करें और बताएं मुझे। लाइक ये बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है अगर आपने खुद से क्रिएट कर रखा है तो ब्रो। और पेटल्स को थोड़ा और अच्छे से हाईलाइट करो ब्रो, वो थोड़े डंप हो रहे हैं, लेकिन ओवरऑल आपका आर्ट बहुत अच्छा है और मुझे बहुत ही पसंद आया। armaan_ arora ब्रो का कंसेप्ट है लाइक विंग्स के साथ है। सो ब्रो जो आपने बैकग्राउंड रखा है उसे थोड़ा सा ब्लर कर दो, क्योंकि जब तक आप पे मेरा फोकस नहीं आएगा तो वो अच्छी नहीं लगेगी। लेकिन आपने बहुत ही अच्छा आर्ट क्रिएट कर रखा है और जो फैदर वाले विंग्स गिर रहे हैं उसमें आप मोशन ब्लर डाल सकते हो हल्का सा, जिससे वो फॉलिंग वाली फील आ जाए वहाँ पे। सो जस्ट अपना व्यू रखा है मैंने, आप चेक कर सकते हैं। और राइस भी आपने हाथ में अच्छे से लिख रखा है, थोड़ा ग्लो हैंड्स पे और ड्रॉ करें, ठीक है। सो, यहाँ फिर नेक्स्ट है ayusheditingzone और इनका है सनसेट कंसेप्ट। ब्रो मैंने आपका फ़ोटो बहुत ही स्पेसिफिकली चुना है और हर किसी को समझाने के लिए चुना है, लाइक आपको ही नहीं पॉइंट कर रहा, मैं सबको पॉइंट कर रहा हूँ। लाइक अगर किसी को अच्छे से समझना हो या सीखना हो एडिट के लिए, सो आपने जो रिम लाइट ड्रॉ कर रखी है वो है दोनों साइड्स पे आपने ड्रॉ कर रखी है। लाइक आपका जो वो है उधर से रेडनेस आ रही है आपकी सनसेट की वजह से, वो आपके हमेशा इस राइट हैंड साइड पे रहेगी, ना कि लेफ़्ट हैंड साइड पे रहेगी। सो इसको ज़रूर चेक करें और थोड़ा मिनिमाइज़ करें उस चीज़ को, क्योंकि इधर से कुछ ज़्यादा ही ग्लो आ रहा है। नेक्स्ट है bhavesh graphics। ब्रो का कंसेप्ट है और लाइक बहुत ही अच्छा क्रिएट कर रखा है आपने। जस्ट पी एन जीज और अच्छे से ब्लेंड करना सीखें ब्रो। ब्लेंडिंग मोड ट्राई करो आप, आपका आर्ट सही है, बस ब्लेंडिंग मोड में कमी है, थोड़ी और अच्छे से करोगे, ओवरलेज स्क्रीन या ट्राई करोगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नेक्स्ट आता हूँ ek_editor आदित्य, लाइक आपने बहुत ही अच्छा कंसेप्ट क्रिएट कर रखा है जो मेरे को बहुत ही पसंद आया। आपने यहाँ माला ले रखी है रुद्राक्ष वाली, जो लाइक ऊपर से है, पी एन जीज हैं, थोड़ा इसे ब्लेंड करने के लिए आप शेडो डाल सकते हैं, शेडोज़ से बहुत अच्छी ब्लेंड हो जाएंगी। या आपने अगर कटिंग कर रखी है तो बहुत ही अच्छी कटिंग है, और थोड़ा उसे और रिफाइन करें। ओवरऑल मुझे आपका प्रोजेक्ट बहुत ही अच्छा लगा ये वाला, आपने बहुत अच्छे से टोनिंग कर रखी है और कोई कमी लगी ही नहीं मुझे इसमें यार। हैट्स ऑफ, आपने बहुत अच्छा कर रखा है, बस थोड़ा कोई कमी नहीं है यार। <laughs> नेक्स्ट है jaidev_bhogal।
ब्रो आपको मैंने बहुत पहले से देख रखा है लाइक जब मेरे इंस्टाग्राम पे तीन या चार हज़ार फॉलोअर थे आई थिंक सो आप तब से आर्ट क्रिएट कर रहे हैं और आपने अभी तक बहुत अच्छा प्रोग्रेस कर रखा है, आपने ग्रेन्स अच्छे से डाल रखे हैं। लिटरली बहुत ही अच्छा है, बस कटिंग यहाँ थोड़ी सी फीकी हो गई है, नीचे आप यहाँ देख सकते हैं। तो कटिंग पे ज़रूर ध्यान दें और जो वाइटनेस आती है उसे डिफ्रिंज करें, हटा दें वाइट मैट के थ्रू सो उससे और अच्छे रिजल्ट्स आएँगे आपके। और जब भी आप किसी चीज़ को होल्ड करते हो तो लाइक मैं दिखा देता हूँ आपको। तो जब आप होल्ड करते हो यहाँ पे ये आपको कप के नीचे दिख रहा होगा तो यहाँ पे शेडोज़ आएँगी तो वो शेडो भी ज़रूर क्रिएट करो। सो बहुत ही अच्छा आर्ट था ब्रो आपका, आपने बहुत लेवल अप करा है अपना। नेक्स्ट है JR. Editz भाई को मैं फॉलो भी कर रहा हूँ और बहुत अच्छे कंसेप्ट हैं। लाइक आपने रिब केज दिखाया है ब्रो इस बार। आ, तो रिब केज जब आपने दिखाया तो यार थोड़ा रियलिज़म में यहाँ कटिंग नहीं हुई है इस बार शर्ट के ऊपर जो मुझे थोड़ा सा खटका है इस बार। अदरवाइज़ आपका कंसेप्ट बहुत ही अच्छा है और होप आप हेयर की भी कटिंग अच्छे से करें थोड़ा सा। सो हेयर की कटिंग पे ज़्यादा ध्यान दो ब्रो। मैंने ट्यूटोरियल डाल रखा है हेयर कटिंग का और उसमें कोई कट्स नहीं है और वो पूरा समझाया है तो आप उसे ज़रूर चेक कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है K.E Zone ब्रो आपने बहुत अच्छी एडिट कर रखी है, आपने ब्लेंड बहुत अच्छा कर रखा है, बस रिम लाइट की कमी है। होप आप वो सीख जाओगे जल्दी से और आप बहुत ही ब्यूटीफुल आर्ट क्रिएट करोगे और ज़रूर टैग करना यार, मैं ज़रूर देखूँगा आपके आर्ट्स। नेक्स्ट है Krishna Official. ब्रो का है कुछ पंच कंसेप्ट था, मैंने आपका नाम देखा था जब आपकी ईमेल पढ़ी थी तो, और आपने बहुत अच्छे से ब्लेंड क्रिएट कर रखा है। बस यार हेयर्स में कभी भी मिक्सर ब्रश मत यूज़ करो। हेयर्स में मिक्सर ब्रश यूज़ करना मतलब यार अपने बालों से खिलवाड़ करना। लाइक आप ड्रॉ कर सकते हो उसे अच्छे से रिफाइन से काटो, <coughs> लाइक तब अच्छे लगेंगे वो। जैसे आप, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, लाइक आप ये देख सकते हैं क्या स्मूथ लग रहे हैं। लाइक जब आप बड़ी स्क्रीन पे अपनी फ़ोटो को देखेंगे तो आपको आ, पता चलेगा कि यार आप क्या गलती कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो। लाइक आपका कंसेप्ट बहुत ही माइंड ब्लोइंग यार, बहुत अच्छा है। Mahavir Kumawat ब्रो आपका ये वाला कंसेप्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगा। लाइक थ्री डी है और जब आप कटिंग करते हो फिंगर्स की तो बहुत ही एक्यूरेट करा करो और पेन टूल यूज़ करो उस चीज़ के लिए। पेन टूल से आपकी वो कटिंग बहुत अच्छी आएगी और आपका कंसेप्ट बहुत ही अच्छा है ब्रो, मुझे बहुत पसंद आया। बस थोड़ा बहुत आपने वर्क करना है यार और आप परफेक्ट आर्ट क्रिएट कर दोगे।
नेक्स्ट है Mahindra Rocks. ब्रो आपने लेक एडिट कर रखी है, यहाँ पे नाम देखा है, लेकिन आपका वाइड एडिट है जो मुझे पर्सनली अच्छा लगा क्योंकि स्क्रीन पे देखना अच्छा रहता है। वाइड एडिट्स बहुत ही रेयर हैं अब, फोर इस टू फाइव की एडिट्स ज़्यादा रहती है, मैं भी फोर इस टू फाइव ही करता हूँ। लाइक आपने बहुत अच्छे से यहाँ पे क्रिएट कर रखा है रिम लाइट, और हेयर्स में भी थोड़ी सी रिम लाइट क्रिएट करा करो उसे, मतलब लाइक घेरा करो उधर से हेयर्स को ऐसे ड्रॉ कर करके, उससे बेटर लगेगा और थोड़े और रियलिज्म आएगी। वैसे आपकी फ़ोटोज़ बहुत ही माइंड ब्लोइंग ऑसम यार, परफेक्ट है, परफेक्ट ब्लेंडिंग्स क्रिएट कर रखी हैं आपने। और नेक्स्ट है मुनरल mrunal_sen ट्रिडेंट। ब्रो आपका कंसेप्ट मुझे बहुत ही प्यारा लगा। आपने जब ये ट्रिडेंट भेजा था तो मैंने देखते ही सेलेक्ट कर लिया था इस चीज़ को। लाइक आपने ग्लो का बहुत अच्छा यूज़ कर रखा है यहाँ पे, लाइक आपने एक्सटर्नल सोर्स ग्लो यूज़ करा है और उसको रियलिज़म का फील दिया है। जस्ट आप बैकग्राउंड पे वर्क करें, बैकग्राउंड अच्छे से चुनें, लाइक जैसे आपकी ग्लोइंग थीम है तो पीछे डार्क रहेगा, तो इस पे ज़रूर वर्क करें आप। और आपका आर्ट मुझे बहुत ही पसंद आया यार। नेक्स्ट है Pixel _snap Indian Tony Mefford. Bro आपने बहुत अच्छा क्रिएट कर रखा है इस बार भी, और इस बार गलती नहीं लग रही यार मुझे कहीं पे भी आपके फ़ोटो में। और लाइक अचीव करने वाले हो, लाइक आप जा रहे हो, लाइक क्या बोलूँ, मेहंदी कलर, हाँ मेहंदी कलर बोलेंगे, green type, dark green type colour में आपकी फ़ोटोज़ जाती हैं, तो यार उसे ऑरेंज टोन की तरफ शिफ्ट करो। वही है यार टोनी मैफर्ड का कलर, थोड़ा सेम करके देखा करो एक बार, अच्छा लगेगा। और जब आप क्रिएट करते हो लाइक फेस पे और हैंड पे ये इतने ग्रेन्स, तो यार इतने भी ग्रेन्स नहीं रखा करो, थोड़े लिमिटेड अमाउंट में रखा करो ग्रेन्स को भी। ओवर ग्रेन्स भी ख़राब होते हैं और अंडर ग्रेन्स भी ख़राब होते हैं, एक मिड बैलेंस पॉइंट होता है। और आप फ़ोटोज़ को बहुत सारे एक्सपोर्ट करके देखो और उसमें पता चल जाएगा आपको। ritz_bhoye ब्रो आपने ये वाला कंसेप्ट क्रिएट कर रखा है, लाइक फ्लाइंग वाला, और इसमें मुझे सबसे मेन चीज़ ये लगी है जो आपने एवेंजर का लोगो ग्लो कर रखा है। परफेक्ट यार, ये ग्लो परफेक्ट है, आपने बहुत अच्छे से क्रिएट कर रखा है। थोड़ा सा नकली फील मुझे पता है कहाँ पे आया, बस ये घर, घर में थोड़ी सी नकली फील आई है और ये कार फ्लोटिंग में थोड़ा और रियलिज्म देते हैं। यहाँ पे आप पत्थर डाल सकते हो, स्टोन्स लेविटेटिंग डाल सकते हो, थोड़े से ग्रेन्स ऐड करो बैकग्राउंड के अंदर अपने ऊपर। और फ्यूम्स जब आप ड्रॉ करते हो तो बार बार ड्रॉ करो और फिर उसे थोड़ा सा इरेज करो, फिर ड्रॉ करो, फिर इरेज करो, तो एक परफेक्ट ब्लेंड क्रिएट हो जाएगा आप पे, लाइक स्मोक टाइप। तो आप समझ पा रहे होगे तो आप कर सकते हो ब्रो। और आपके आर्ट बहुत ही अच्छे हैं, नेक्स्ट लेवल हैं यार आपके आर्ट्स। नेक्स्ट है rseditor0 और भाई आपका कंसेप्ट बहुत ही प्यारा है, ये वाला आ, जिगल वाला, आप लाइक कठपुतली टाइप वाला मुझे बहुत पसंद आया। और इसे थोड़ा लेवल अप करें और मिक्सर ब्रश की जगह डॉज एंड बर्न यूज़ करें। sameer_styling_7 ब्रो आपने थोड़ा बहुत ही मतलब लाइक ओल्ड is type का कंसेप्ट यूज़ कर रखा है और इसमें आपने पीजन यूज़ कर रखा है, लेकिन पीजन इतनी दूर पे ब्लर हो जाएगा क्योंकि आपका बैकग्राउंड भी ब्लर है। सो ब्लर पे वर्क करें आप, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। और उसके बाद आते हैं सैंडी क्रिएशंस, और सैंडी क्रिएशंस ने भाई भाई इंडिया गेट का आपने बहुत ही अच्छा लुक क्रिएट कर रखा है, मुझे बहुत पर्सनली दी बेस्ट लग रहा है। और लाइक जब भी आपने एक्वेरियम ऐसे पुट कर रखा है तो उसका ज़रूर ध्यान रखें। और जो आपने इंडिया की कटिंग कर रखी है यहाँ पे, तो वो एक स्क्वायर कट है, इंडिया गेट, इंडिया गेट वाला गेट जो भी है रेक्टेंगल टाइप में है, तो उसकी कटिंग लाइक एक सीधे वे में आएगी। सो ये कटिंग थोड़ी गलत है बस, और कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। नेक्स्ट है Shaikh Faizan, और ब्रो आपने ब्लेंडिंग बहुत अच्छी क्रिएट कर रखी है, अगर आपने picsart में ये क्रिएट कर रखी है तो। और आपको थोड़ा बस हेयर कटिंग पे वर्क करना है और कुछ नहीं है ज़्यादा, बस और पैर पे थोड़ा शेडोज़, थोड़ी डार्क फिर एक लाइट डार्क, इससे आपकी शेडोज़ अच्छी क्रिएट हो जाएंगी। उसके बाद आते हैं shiva_cherry_lokande, और ब्रो आपने बहुत अच्छी बैकग्राउंड और फ्रंट एफ जी बी जी दोनों अच्छे से ब्लेंड कर रखे हैं, आपका कलर ग्रेडिंग बहुत अच्छी है। बस लाइक जब भी आप मॉडल्स चुने या आपने अपनी एडिट कर रखी है तो यार थोड़ा फैंसी टाइप कपड़े, थोड़ा लेवल अप हो जाएगा, ठीक है ब्रो। उसके बाद skeditz_official, ब्रो आपने भी बहुत अच्छा कर रखा है, ये भी बैकग्राउंड और बीजी ले रखा है। लाइक आप फेस पे थोड़ा स्मूथनिंग या डॉज एंड बर्न ट्राई करें, आपकी इमेज और लेवल अप हो जाएगी। और अपने आप को कभी भी अंडर एक्सपोज ना करें क्योंकि आपका बैकग्राउंड कुछ ज़्यादा ही एक्सपोज्ड है। उसके बाद सोहेल, आ, sohailsohi14, ब्रो आपने बहुत ही अच्छा कंसेप्ट क्रिएट कर रखा है, जो फ्यूम्स और आपने यहाँ पे आइस पे निकाल रखा है ये इलेक्ट्रिक का मार्क, ये बहुत ही अच्छा है। बस थोड़ा सा इसमें ब्लर डाल सकते हैं आप, जाके, और ये फ्यूम्स थोड़े और अच्छे से क्रिएट करें हम।
उसके बाद tusharparihar963 ब्रो, आपका कर्मा कंसेप्ट बहुत ही अच्छा लगा मुझे, वर्ड लिखा हुआ, लेकिन आप क्वालिटी वर्क करें, मतलब लाइक बैकग्राउंड के ऊपर अपना फोरग्राउंड ना डालें, just like H D images use करें अपने picsart में भी। सो, बड़े स्क्रीन पे आप देख सकते हो यहाँ कर्मा बिल्कुल सही है, लेकिन आपकी पिक ब्लर्ड है, तो ये थोड़ा इनकन्सिस्टेंसी हो जाती है, इसको ज़रूर फिक्स करें। vinnyxylo ब्रो, लाइक आपकी लास्ट फ़ोटो है लेकिन बहुत ही अच्छी है और थ्रू आउट ब्लेंड मुझे बहुत ही प्यारा लगा आपका, और आपने जिस तरीके से लाइक अपने फोरग्राउंड को यूज़ कर रखा है फ़ोटो को क्रिएट करने के लिए, यार अमेजिंग, एक्सीलेंट है यार, आउटस्टैंडिंग है यार ये चीज़। सो, ये बहुत ही परफेक्ट लगा मुझे। सो, यार यहाँ टॉप 25 ख़त्म हो गए हैं और बिल्कुल पी सी फाइव हमारा यहाँ रैप्ड अप हो जाता है। और आप सो गाइज यहाँ मैं रैप करता हूँ अपना पी ई सी फाइव को, और जल्दी पी ई सी सिक्स होगा Photo Editing Competition 6, जिसमें आप सब पार्टी, पार्ट ले सकते हैं। और, अम, Instagram पे मुझे फॉलो करें, वहाँ पे मैं पी ई सी सिक्स की डिटेल्स अपलोड कर दूँगा कि आपको ईमेल आईडी पे कब अपलोड करना है मेरे को फ़ोटोज़ और क्या कुछ रहेगा, और कितने 24 घंटे मिलते हैं जब तक स्टोरी लास्ट करती है। आपको एडिट, एडिट करके अपनी फ़ोटो भेजनी होती है, या आपने पहले से एडिट कर रखी हो वो भी भेज सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई इश्यूज़ नहीं है। आप picsart, photoshop, किसी भी ऑटोडेस्क या किसी भी सॉफ्टवेयर पे एडिट करते हो, इट डजेंट मैटर यार। आप आओ अपनी फ़ोटोज़ दो, जो भी बेस्ट लगेंगी और मैं उनमें से चुनूँगा। और इस बार थे 1400 लोग जिन्होंने पार्ट लिया था। सो हैट्स ऑफ यार आप जो भी 25 बंदे हैं, और कॉन्ग्रेचुलेशंस यार आप सबको, आपने इतनी मेहनत करी और अपनी, अ, ईमेल्स भेजी हैं मुझे और इतना प्यार दिया है। सो जिस जिसको पी ई सी सिक्स में पार्ट लेना है मुझे Instagram पे फॉलो कर लो, वहाँ पे जल्दी से मैं जल्दी स्टोरी डालूँगा। और क्यू एन ए आने वाला है नेक्स्ट, तो आप अपने क्वेश्चन एंड आंसर्स पूछ सकते हो मेरे से। मैं जस्ट कल या परसों डाल दूँगा क्यू एन ए, सो हर कोई क्वेश्चन पूछेगा और मैं आंसर दूँगा। सो गाइज़ यहाँ पे ख़त्म होती है ये वीडियो, और प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, इसे बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है। और ट्वेंटी के होने वाले हैं, आप इस पे भी ट्वेंटी के कर सकते हैं। सो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब का बटन प्रेस करें और जल्दी से करें। So thank you guys.